Hello students, how are you? आज हम कक्षा छः विषय Hindi पार्ट सेवन पढ़ेंगे। पाठ का नाम है Hum Bimar Hi Kyu Hon। यह एक निबंध है और इस निबंध को लिखने वाले का नाम है डॉक्टर आनंद। तो आइए हम कक्षा छः विषय Hindi का सेवन लेसन रीड करते हैं। लेसन नंबर सेवन और पाठ का नाम Hum Bimar Hi Kyu Hon। पाठ का केंद्रीय भाव। प्रस्तुत पाठ में लेखक ने बताया है कि बीमारी का उपचार कराने से अच्छा है बीमार ही ना होना। स्वस्थ रहने के सामान्य नियम इस पाठ में बताए गए हैं। शरीर पांच तत्वों से मिलकर बना है: आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी। लेखक ने संतुलित आहार, प्रातः भ्रमण, व्यायाम आदि को स्वास्थ्य के लिए हितकारी बताया है। इन उपायों से हम अपने जीवन में स्वस्थ रह सकते हैं। संतुलित आहार के लाभ एवं संयमित जीवन जीने की प्रेरणा इस पाठ से प्राप्त होती है। तो आइए अब हम पाठ पढ़ते हैं। एक कहावत है, बीमारी का निदान कराने के बजाय बीमार न पड़ना ही बुद्धिमत्ता है। हमारा शरीर पांच भौतिक तत्वों आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी से मिलकर बना है। हमारा जो शरीर है, हमारी जो बॉडी है, वो पांच भौतिक तत्वों से मिलकर बना है, जो है आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी। इन तत्वों की संतुलित मात्रा शरीर को स्वस्थ रखती है। इन तत्वों की जो पांच तत्व है, इनकी संतुलित मात्रा हमारे शरीर को स्वस्थ रखती है। इसके अभाव में शरीर अस्वस्थ हो जाता है। अर्थात पांचों तत्व हमारे शरीर के लिए पांच प्रकार के भोजन हैं। इनमें से किसी एक या दो तत्वों की हमारे शरीर में कमी हो जाने से वह रोगी हो जाता है। उस समय हम इन्हीं तत्वों का बुद्धिमत्ता पूर्वक उपयोग करके आरोग्य लाभ प्राप्त कर सकते हैं। प्राचीन युग में इन पांचों तत्वों को निर्दोष बनाए रखने के लिए अथक प्रयास किए जाते थे। उस युग में स्वच्छ और निर्मल आकाश में शुद्ध वायु श्वास लेने के लिए मिलती थी। नदियों का पवित्र जल प्राणों को शक्ति प्रदान करता था। सूर्य के प्रकाश का श्रद्धा और भक्ति के साथ उपयोग किया जाता था। धरती माता के द्वारा प्रदत्त अमृत तुल्य अन्य फल और पेय पदार्थों से मनुष्य स्वस्थ, सबल और सतेज रहता था। लेकिन आज उन्हीं पांच तत्वों को प्रदूषित करने के लिए विश्व में एक होड़ सी लगी हुई है। वन उपवनों को नष्ट करके शहर बसाए जा रहे हैं।
तो प्राचीन युग में पाँचों तत्वों को निर्दोष बनाए रखने के लिए अथक प्रयास किए जाते थे। इन पाँचों तत्वों को निर्दोष मतलब कि इन्हें किसी भी प्रकार से गंदा न किया जाए। जैसे कि आज की वायु में कितने केमिकल्स उड़ रहे हैं हम्म, मिट्टियाँ खराब होती जा रही हैं, मिट्टियों में रासायनिक उर्वरकों के द्वारा मिट्टी की उर्वरक क्षमता कम होती जा रही है। वायु में भी कई प्रकार के रासायनिक उप रासायनिक उपकरण बनाए जाते हैं जिनके हानिकारक धुएँ निकलते हैं, उस कारण से वायु प्रदूषित हो गई है। जल जल का पानी भी कितना प्रदूषित हो गया है, ठीक है। तो पहले के ज़माने में इन सबको स्वच्छ साफ सुथरा रखने के लिए अथक प्रयास किए जाते थे, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा मेहनत की जाती थी। और आज के युग में ये सब इतने प्रदूषित हो गए हैं कि सांस लेना भी दूभर हो गया है। आज, आजकल वन उपवनों को नष्ट करके शहर बसाए जा रहे हैं। जैसे जैसे जनसंख्या वृद्धि हो रही है, लोग रहने के लिए जंगलों को काटकर अपने रहने के निवास मतलब घर बनाए जा रहे हैं, ठीक है। और दिन ब दिन अणु बमों के परीक्षण होते हैं, मतलब कि बारूदों का ज़्यादा ज़्यादा ही रिसाव होने लग गया है। फलस्वरूप फलस्वरूप ऋतुएँ अपने समय पर नहीं आती और हम महामारी से हमेशा ग्रस्त रहते हैं। जैसे कि आजकल पहले तो चार महीने ठंडी, चार महीने बरसात, चार महीने गर्मी, इस इस टाइप की ऋतुएँ चलती रहती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं होता है। कभी भी बरसात, कभी भी गर्मियाँ, कभी ठंड लगने लग जाती है। और आजकल के युग में तो बरसात बारह महीना होती है, जिसके कारण हम महामारी से ग्रस्त हो जाते हैं, हमें कई तरह की बीमारियाँ जकड़ लेती हैं। जल अशुद्धि का यह हाल है कि गंगा यमुना जैसी पवित्र सरिताओं में नगरों का नारकीय मल और कल कारखानों का कूड़ा कचरा सतत बहता रहता है। जैसे कि आजकल जल इतना अशुद्ध हो गया है, जैसे गंगा नदी, यमुना नदी, पवित्र नदियों का नदियों का जल भी अशुद्ध हो चुका है। कल कारखानों का कूड़ा कचरा सब ये गंगा नदी, यमुना नदी, बड़ी बड़ी नदियों में फेंक दिया जाता है और इन्हीं नदियों का जल नलों द्वारा हमें प्राप्त होता है। जो नदियाँ हैं गंगा, यमुना, सरस्वती, यहाँ पे कूड़ा कचरा, कल कारखानों का कचरा सब ले जाकर फेंक देते हैं और यही पानी हम लोग नल के द्वारा, हैंडपम्पों के द्वारा पीते हैं। पृथ्वी पर फैले खेतों में रासायनिक खाद का मनमाना प्रयोग कर उनकी उर्वरा शक्ति को नष्ट किया जा रहा है। पृथ्वी पर फैले खेतों में, पृथ्वी पर फैले खेतों में रासायनिक उर्वरक डालकर उनका, उनकी उर्वरा शक्ति को नष्ट किया जा रहा है। मन मनमाना मतलब बहुत अधिक रासायनिक उर्वरकों का उपयोग किया जा रहा है। आज हमें जीवन के आधारभूत इन पाँच तत्वों से वास्तविक लाभ नहीं मिल रहा है। आज के युग में हमें इन पाँच तत्वों से वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी, आकाश, इन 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 भौतिक तत्वों से वास्तविक लाभ नहीं मिल रहा है। उस युग और इस युग की जीवन पद्धति में अंतर हो गया है। उस युग और इस युग की जीवन पद्धति में अंतर हो गया है। पहले के युग में इस तरह इस तरह की, इस तरह का प्रदूषण बहुत ही कम था। प्रदूषण देखने को ही नहीं मिलता था। लोग पहले के युग में हम इतने इतने ज़्यादा बीमार भी नहीं पड़ते थे। फिर भी प्रकृति का एक नियम है, फिर भी प्रकृति का एक नियम है, वह जीवन की सुरक्षा हर स्थिति में करती है। क्या कहा गया है कि प्रकृति का एक नियम है, वह जीवन की सुरक्षा हर स्थिति में करती है। इस विषम परिस्थिति में भी हम पाँच तत्वों का सदुपयोग करके स्वस्थ रह सकते हैं। जैसे कि आज के युग में इतना प्रदूषण बढ़ा हुआ है तो भी हम इन विषम परिस्थितियों में इन पाँचों तत्वों का सदुपयोग करके स्वस्थ रह सकते हैं। आकाश आकाश तत्व पाँच तत्वों में सबसे अधिक उपयोगी एवं प्रथम तत्व है। आकाश तत्व आकाश तत्व पाँच तत्वों में सबसे अधिक उपयोगी एवं प्रथम तत्व है। महात्मा गांधी ने महात्मा गांधी ने आकाश तत्व को आरोग्य सम्राट की संज्ञा दी है। महात्मा गांधी ने आकाश तत्व को आरोग्य सम्राट की संज्ञा दी है। आकाश जैसे हमारे आसपास और ऊपर नीचे है, वैसे ही हमारे भीतर भी है। महात्मा गांधी ने आकाश तत्व को आरोग्य सम्राट की संज्ञा दी है। आकाश जैसे हमारे आसपास और ऊपर नीचे है, वैसे ही हमारे भीतर भी है। ऐसा किसने कहा है? महात्मा गांधी ने। चमड़ी के एक एक छिद्र में आकाश है।
चमड़ी के एक एक छिद्र में आ, आकाश आकाश है। चमड़ी के एक एक छिद्र जो हमारी बॉडी है और बॉडी में जो हमारे छोटे छोटे मूल रोम होते हैं उसमें आकाश बसा हुआ है। इस आकाश को, इस खाली जगह को हमें भरने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। यदि हम अपना दैनिक आहार जितना चाहिए उतना ही लें तो शरीर में स्फूर्ति रहेगी, हल्कापन होगा। उपवास इस तत्व की प्राप्ति का एक मुख्य साधन है। उपवास के अतिरिक्त आकाश तत्व की प्राप्ति संयम, सदाचार, गाढ़ी नींद, विश्राम और प्रसन्नता से भी होती है। हमारे जो बॉडी में जो छिद्र हैं, छोटे-छोटे छिद्र हैं, ये हमें स्वस्थ रखने के लिए सबसे अच्छा है। इन छिद्रों को हमें कभी बंद नहीं करना चाहिए, इससे हमें स्फूर्ति रहेगी और हल्कापन रहेगा। और हमें स्वस्थ रहने के लिए सबसे अच्छा तत्व उपवास है। उपवास मुख्य साधन है। उपवास के अतिरिक्त, उपवास के अलावा भी आकाश तत्व की प्राप्ति संयम, सदाचार, गाढ़ी नींद, विश्राम और अप्रसन्नता से होती है। हमें संयम रखना चाहिए, सदाचार रखना चाहिए और गाढ़ी नींद मतलब कि हमें बहुत ज़्यादा विश्राम करना चाहिए और प्रसन्नता से भी होती है। हम जितना खुश रहेंगे हमें आकाश तत्व की उतनी ही प्राप्ति होती है। वायु दूसरा आवश्यक तत्व है। पहला कौन सा तत्व है? आकाश, उसके बाद है वायु, दूसरा आवश्यक तत्व है। एक मिनट भी हमें वायु ना मिले तो हम घबरा उठते हैं। वाजिब सी बात है, अगर हम कुछ देर तक अपने मुंह और नाक को बंद करके रखें तो हम लोग घबरा जाते हैं, हम एकदम से घबराने लग जाते हैं। प्रतिदिन हम जितना भोजन करते हैं और जल पीते हैं उससे लगभग सात गुनी वायु ग्रहण करते हैं। जितना जल पीते हैं उससे लगभग सात गुनी वायु ग्रहण करते हैं। जितना हम लोग जल पी रहे हैं उससे सात गुना हम लोग वायु, हवा हवा को ग्रहण करते हैं। नाक और मुंह से ही नहीं, हम अपनी त्वचा के असंख्य छिद्रों से भी सांस लेते हैं। जो हमारे त्वचा में असंख्य छोटे छोटे छिद्र हैं उसके द्वारा भी हम सांस लेते हैं। शुद्ध वायु में टहलने और व्यायाम करने से हमें इस तत्व की प्राप्ति आसानी से हो जाती है। अगर हमें दूसरा आवश्यक तत्व वायु प्राप्त करना है तो हमें शुद्ध वायु में घूमना होगा और व्यायाम, योगा करना होगा, जिससे हमें आसानी से शुद्ध वायु की प्राप्ति हो सकती है। टहलने के लिए बस्ती से दूर कोई ऐसा साफ सुथरा पथ चुनना चाहिए जो प्रकृति के साम्राज्य से होकर गुजरता हो।
मतलब कि हमें ऐसे साफ़ सुथरे रास्ते में या फिर बस्ती में घूमना चाहिए जो प्रकृति के साम्राज्य से होता है, जहाँ पे पेड़ पौधे शुद्ध वायु देने वाले पौधे हों तो उससे उन पौधों के ज़रिए भी हमें शुद्ध वायु की प्राप्ति होती है। टहलने के अतिरिक्त आसन, प्राणायाम, तैराकी एवं अन्य कसरतों के माध्यम से हम अपने शरीर को वायु तत्व प्रदान कर सकते हैं। अग्नि तीसरा उपयोगी तत्व है। अग्नि जो है वो है तीसरा उपयोगी तत्व है। शास्त्रों में सूर्य और अग्नि को देवता मानकर उनकी पूजा अर्चना का विधान है। पुराने शास्त्रों के आधार पर सूर्य और अग्नि को देवता मानकर, सूर्य देव अग्निदेव जैसे कि हम लोग मानते हैं ना और उनकी पूजा अर्चना करते हैं। सूर्य केवल प्रकाश और ताप ही नहीं देता, बल्कि वह बुद्धि और लंबी उम्र भी प्रदान करता है। सूर्य केवल ताप, उजाला और गर्माहट या फिर रोशनी ही प्रदान नहीं करता है, बल्कि वह बुद्धि और लंबी उम्र भी प्रदान करता है। सूर्य के बिना जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती। संभव सी बात है कि सूर्य ना हो तो हम लोग अपने जीवन की कल्पना कैसे कर सकते हैं। भारत ही क्यों, रोम, यूनान, मिस्र सभी जगह सूर्य को देवता माना जाता है। भारत ही नहीं बल्कि रोम, यूनान और मिस्र ऐसे देश है जहाँ पर भी सूर्य को देवता माना जाता है। अग्नि तत्व के अभाव में शरीर निर्जीव हो जाता है। अग्नि तत्व के अभाव में शरीर निर्जीव हो जाता है। इस तत्व की कमी से गठिया, मंदाग्नि, बुढ़ापा आदि का उप उपद्रव होता है। इस तत्व की शरीर में अधिकता होने से आंख, जीभ आदि लाल हो जाते हैं। अगर हमारे शरीर में अग्नि मतलब गर्माहट ज़्यादा पैदा होती है तो हमारे आँख में, जीभ में लाल, लालपना बढ़ने लगता है। मिजाज गर्म और क्रोधी हो जाता है। अगर हमारे शरीर में गर्माहट ज़्यादा पैदा होती है तो हमारा जो मिजाज है, मतलब कि जो स्वभाव है, जो हमारा रहन सहन है, उसमें गर्म और क्रोधी हो जाता है। हम ज़्यादा गुस्सा करने लग जाते हैं। सूर्य का सही लाभ लेने के लिए स्वास्थ्य विशेषज्ञ सूर्य निकलने से पहले उठने को अच्छा मानते हैं। जो स्वास्थ्य विशेषज्ञ हैं, जो स्वास्थ्य के डॉक्टर हैं, हेल्थ हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जो हेल्थ की सर्जरी करते हैं या फिर देखभाल करते हैं, जो डॉक्टर्स होते हैं, वो कहते हैं कि अगर हम सूर्य निकलने से पहले उठे तो यह स्वास्थ्य के लिए, जीवन के लिए अच्छा होता है। वो ऐसा डॉक्टर्स लोग मानते हैं। नंगे सिर एवं नंगे पांव वायु सेवन के लिए खुले मैदान में निकल जाने की सलाह देते हैं।
नंगे पाँव मतलब बिना चप्पल के चलने से पैरों में काफ़ी स्फूर्ति रहती है और ऐसी सलाह हमें डॉक्टर्स लोग देते हैं और हमें सूर्य निकलने से पहले उठना चाहिए। प्रातःकालीन किरणें त्वचा द्वारा रक्त में प्रवेश कर जाती है। सुबह सुबह की जो सूर्य की किरणें होती हैं वो बहुत ही लाभदायक होती हैं और वह किरणें त्वचा के जो असंख्य छोटे छोटे छिद्र होते हैं उनके द्वारा रक्त में प्रवेश कर जाती हैं और अंदर पहुंचकर विटामिन डी की वृद्धि करती हैं। जो सुबह की किरणें होती हैं वो छोटे छोटे छिद्रों से त्वचा के अंदर प्रवेश कर प्रवेश कर रक्त में मिलकर, खून में मिलकर अंदर पहुंचकर विटामिन डी की वृद्धि करती हैं। सूर्य नमस्कार करने से शरीर में अधिक मात्रा में लाल रक्त कण उत्पन्न होते हैं और हमारी जीवन शक्ति बढ़ती है। जल चौथा तत्व है, जल चौथा तत्व है, जल को जीवन और अमृत भी कहते हैं। जल को जीवन और अमृत भी कहते हैं। जल ही जीवन है और जल ही अमृत है, ऐसा आपने सुने होंगे। स्पष्ट है कि जल जीवन के लिए कितना आवश्यक है। जल जीव, जल जीवन के लिए कितना आवश्यक है। वस्तुतः जल प्राणियों का प्राण है। जो जल है वो प्राणियों के लिए, मनुष्य के लिए प्राण है। हमारे शरीर के वजन के सौ भागों में सत्तर भाग केवल जल है। हमारे जो शरीर है उसके सौवें भाग में, सबसे ज़्यादा भाग में, सत्तर भाग में केवल जल है। हमारे दांत जो शरीर के अंदर सबसे ठोस और कठोर अंग गिने जाते हैं, चार प्रतिशत जल धारण करते हैं। हमारे शरीर के अंदर, हमारे शरीर के अंदर सबसे ठोस और कठोर वाला कौन सा भाग है? कौन सा भाग है? कौन सा अंग है? दांत, जो जो कि सात, सॉरी, चार प्रतिशत जल धारण करते हैं। हमारे जो दांत हैं वो चार प्रतिशत जल धारण करते हैं। जल भोजन का बड़ा आवश्यक अंग होता है। जल के योग से ही खून हमारे सूक्ष्मता अति सूक्ष्म अवयवों का पोषण करता है। जल ही त्वचा से पसीने के रूप में, फेफड़ों से वाष्प के रूप में और पेट पेट से मल मूत्र के रूप में शरीर की गंदगी को बाहर निकालता है। प्रातःकाल सूर्योदय सूर्योदय से पूर्व शय्या त्यागने त्यागते ही पानी पीने से शरीर पूर्ण रूप से विकार रहित हो जाता है। उषा पान का जल पेट में जाकर पचता नहीं, उसका काम अतड़ियों आदि भीतरी अवयवों को धोकर साफ करना, उन्हें शक्ति देना तथा मल को शक्ति से बाहर निकालना है। भोजन के एक घंटे पूर्व तथा दो घंटे बाद पानी पीना अच्छी आदत है। भोजन करने के एक घंटे पहले और एक घंटे बाद पानी पीना बहुत अच्छी आदत है। भोजन करते समय जहाँ तक हो सके पानी नहीं पीना या कम पीना चाहिए। भो, इससे भोजन की पाचन क्रिया में सुविधा रहती है। ठंडे जल से स्नान कर, करके भी हम जल तत्व की पूर्ति कर सकते हैं। पांचवा और अंतिम तत्व पृथ्वी है। पृथ्वी हमारी माता है क्योंकि वह हमें जन्म देती है, धारणा करती है, हमारा पालन पोषण करती है और अंत में अपनी गोद में विश्राम देती है। मछली जल के बिना नहीं रह सकती क्योंकि वह जलचर है। पक्षी आकाश के बिना नहीं रह सकते क्योंकि वे नभचर हैं। हम थलचर हैं, हम भला पृथ्वी के बिना कैसे रह सकते हैं? जो कुछ हम खाते पीते हैं या आहार के रूप में लेते हैं, वे सभी वस्तुएँ हमें पृथ्वी से ही प्राप्त होती है। संतुलित प्राकृतिक आहार जीवन का सबसे बड़ा वरदान है। दूध, बड़ा अंकुरित अन्न, हरी सब्जियाँ, मक्खन, शहद आदि वस्तुएँ भोजन में समुचित मात्रा में होती तो पृथ्वी तत्व संतुलित बना रहेगा। भोजन के विषय में एक सामान्य नियम है कि उसमें एक हिस्सा गेहूँ, दाल, घी, तेल आदि एवं चार हिस्सा दूध, फल, हरी सब्जियाँ आदि होना चाहिए। व्यक्ति अपनी उम्र, स्थिति और आदत के हिसाब से इनका चयन करके और स्वस्थ रहे। नंगे पैरों घूमना, धरती पर सोना, मिट्टी से स्नान करना आदि पृथ्वी तत्व को प्राप्त करने की अन्य क्रियाएँ हैं। भौतिक शरीर को पाँच भौतिक तत्वों से ही स्वस्थ रखा जा सकता है। ये पाँच तत्व आपके आसपास ही हैं। क्या आप भी आप रोगी रहना पसंद करेंगे? तो ये सारा का सारा लेसन हमारे स्वास्थ्य को लेकर बताया गया है, जिसमें बहुत ही आसान तरीके से हमें स्वस्थ रहने की जानकारियाँ दी गई हैं। ठीक है, तो ये हमारा सेवन लेसन था, Hum Bimar Hi Kyu Hon. तो आप लोग इस लेसन को और भी ध्यानपूर्वक समझ कर पढ़े और जैसा बताया गया है लेसन में वैसा करें। उसके बाद हम इस लेसन के क्वेश्चन के आंसर करेंगे, जैसे कि इस कॉपी में लिखा गया है। हमें ऊपर पे पाठ का नंबर, पाठ का नाम डालना, उसके बाद केंद्रीय भाव लिखकर मीनिंग शब्दार्थ करने हैं। उसके बाद हमें अभ्यास शर्त क्वेश्चन करने हैं। पहला है सही विकल्प, उसके बाद रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, इसको आपको करना है। उसके बाद आपका एक या दो वाक्यों में उत्तर लिखिए, ये दिया गया है, उसे आपको अपनी Hindi कॉपी में साफ और सुंदर राइटिंग में करना है। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन तीन से पाँच वाक्यों में उत्तर लिखिए, ये इसका पहला क्वेश्चन है। उसके बाद बाकियों के क्वेश्चन यहाँ दिए गए हैं। फिर उसके बाद आपको भाषा की बात करना है, जिसमें कि वर्तनी शुद्ध करना है, सुरक्षा, वायुमंडल, सांस, निर्मल और भक्ति, ठीक है।
उसके बाद आपके लास्ट क्वेश्चन ये है कि आपको दो दो पर्यायवाची शब्द आकाश, सूर्य, पृथ्वी, अग्नि और नदी का लिखना है। उसके बाद है विलोम शब्द, लाभ का हानि, स्वस्थ, अस्वस्थ, शुद्ध, अशुद्ध, सम, विषम, ऊपर, नीचे, प्रसन्न, अप्रसन्न आपको विलोम शब्द लिखना है। उसके बाद निम्नलिखित शब्दों का वाक्यों में प्रयोग कीजिए। ये जो प्राचीन भोजन संयम सदाचार पवित्र दिया है, ये आपको अपनी Hindi कॉपी में क्वेश्चन नंबर फोर पे वाक्यों में प्रयोग करना है, ठीक है। तो ये आज का हमारा लेसन नंबर सेवन था। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को समझ में आया हो। ये सारा होमवर्क आप अपनी Hindi कॉपी में साफ और सुंदर राइटिंग में करेंगे। कुछ बच्चों की कॉपियाँ हमने देख, हमें देखने के लिए मिली है जो बहुत ही गंदी है, जिनके राइटिंग बहुत ही ख़राब बनी है। हम आशा करते हैं कि आप लोग अपनी Hindi कॉपी में साफ और सुंदर राइटिंग में ये सारा होमवर्क करें, ठीक है। धन्यवाद।